नमस्कार, मैं आस्था श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Loknaad. आइए डालते हैं आज की खास खबर पर नजर।
रविवार 19 फरवरी को RJN अपोलो स्पेक्ट्रा हॉस्पिटल में एक और सफल किडनी प्रत्यारोपण किया गया। मरीज श्री अफजल उम्र 33 वर्ष यूपी के निवासी हैं, जिनकी दोनों किडनी खराब थी और वह पिछले आठ महीने से सप्ताह में दो बार डायलिसिस पर थे। जब अफजल को गुर्दा प्रत्यारोपण की सलाह दी और ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेटर श्री शाहिद ने प्रत्यारोपण से संबंधित सारी जानकारी दी तो उनके पिताजी, माँ और पत्नी तैयार हो गए। जांच उपरांत उनकी पत्नी श्रीमती मेहरू निशा उम्र 30 वर्ष ने एक किडनी दान दी। प्रत्यारोपण के पहले सभी जांचें की गईं एवं विधिवत जालौन, उत्तर प्रदेश की अंग प्रत्यारोपण कमेटी की अनुमति के बाद ऑपरेशन किया गया। डिस्चार्ज के समय मरीज की प्रत्यारोपित किडनी नॉर्मल काम कर रही थी। प्रत्यारोपण टीम के सदस्य doctor Manish Gupta, doctor Pravesh Gupta, doctor Jitendra Rajput, doctor Gokaran Manjhi एवं एनेस्थीसिया विशेषज्ञ doctor Manmohan Singh Yadav, doctor Mahendra Gangil, doctor Vatsala थे। hospital के सीईओ श्री मुकेश सबरवाल एवं डायरेक्टर श्री गिरीश अरोरा जी ने बताया कि किडनी प्रत्यारोपण की सुविधा RJN अपोलो हॉस्पिटल ग्वालियर में बड़े शहरों के मुकाबले कम खर्च पर उपलब्ध है। इसके साथ ही मरीज और उनके परिजनों को कम परेशानी का सामना करना पड़ता है। doctor प्रवेश गुप्ता ने इस विषय पर पूरी जानकारी Loknaad के साथ साझा करी।
नमस्कार, मैं अभिषेक श्रीवास्तव और आज हमारे साथ मौजूद हैं doctor प्रवेश गुप्ता जी। आज rjn अपोलो में अभी हाल फिलहाल में एक kidney transplant का ऑपरेशन किया गया है। सो doctor, आप उस बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहें?
नमस्कार, <clears throat> मेरा नाम doctor प्रवेश गुप्ता है और मैं as a consultant urologist and renal transplant surgeon RJN Apollo Spectra hospital में इस समय कार्यरत हूँ। और मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ कि वर्ल्ड किडनी डे के मौके पे हमने जनता से जागरूक करने का ये जो अभियान चलाया है, इससे डेफिनेटली काफ़ी लोगों को जो भ्रांतियाँ हैं किडनी बीमारियों के संबंध में, उसके बारे में हम जागरूक कर पाएंगे। और अभी हाल ही में जैसा कि आपने बताया कि हमारे अस्पताल में हमने हमारा चौथा सफल kidney transplant भी किया है, जो कि जिसकी विशेष बात ये थी कि ये जो मरीज़ थे हमारे पास, ये दूसरे स्टेट से यानी कि उत्तर प्रदेश के थे और ये एक वाइफ टू हस्बैंड ट्रांसप्लांट था, जिसमें कि जो पत्नी थी उन्होंने अपने पति को किडनी दान की थी। तो इसमें कई सारे लीगल टेक्निकल इश्यूज थे और इसके अलावा कुछ सर्जिकल चैलेंजेस भी थे हमारी टीम के सामने, क्योंकि जो वाइफ जो डोनर थी उनकी जन्मजात उनकी दोनों तरफ की किडनी में दो नसें थी जो ब्लड सप्लाई करती थी। अमूमन हम सभी के शरीर में एक होती है, लेकिन इनके केस में ये दो नसें थी जो कि इनको खून दे रही थी किडनी को। तो उस किडनी को बिल्कुल बिना किसी डैमेज के इनकी बॉडी से निकाल करके और इनके हस्बैंड में उसको ट्रांसप्लांट करना अपने आप में सर्जिकली चैलेंजिंग था, लेकिन हमारी टीम ने इसको अच्छे से सफलतापूर्वक अंजाम दिया है और ये आज हमारे साथ में जो हैं जिन्हों जिनकी हमने किडनी ली थी मेहरूनिसा जी जी हमारे साथ बैठी हुई हैं। तो आज ये इनको ऑपरेशन कराए हुए तकरीबन दस दिन हो चुके हैं और हमारे पास फॉलोअप के लिए आई हुई हैं और इनको आ, किसी तरह की कोई तकलीफ़ नहीं है। ये मतलब आप इनका जो ऑपरेशन किया गया था वो लैप्रोस्कोपिक पद्धति से किया गया था, यानी कि बहुत छोटे कट आते हैं इसमें बॉडी में, उसके द्वारा किडनी के ग्राफ्ट को रिट्रीव किया गया था। इसका फ़ायदा ये था कि इनको हमने दो या तीन दिन बाद ही अस्पताल से छुट्टी कर सके थे और आज ये पूरी तरह कंफर्टेबल हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं कि ये हमारे साथ आज तो मेहरुनिसा जी, आप आपका कैसा अनुभव रहा इस पूरे ऑपरेशन के दौरान? आपको कितनी तकलीफ़ ज़्यादा उठानी पड़ी, आप क्या बताना चाहेंगे?
खाने पड़ी हमें मतलब अच्छा रहा ऑफ़िस में बढ़िया रहा।
आपको कोई ऐसा डर दिमाग में जो पहले था, अभी ऐसा लगता है कि नहीं इतना कुछ डरना चाहिए, मतलब अंगदान कोई डरने की चीज़ है ऐसा कुछ?
कुछ भी नहीं लगता हैगा और मतलब एक दूसरे को ही मदद करना चाहिए तो और अच्छी बात है जी डर तो क्या कहते लगता था लोगों को, मगर हमने जब हमारे साथ हुआ तो हमें ऐसा एहसास बिल्कुल भी नहीं दिया। हमें तो ऐसा लगा कि मतलब हर चीज़ नॉर्मल।
आपका ऑपरेशन जैसे हमने दूरबीन पद्धति से किया था, हमने बताया, तो हम जैसे जनता को हम तो बताते ही हैं कि इससे ऑपरेशन की रिकवरी फास्ट होती है, पेशेंट को दर्द कम होता है, लेकिन आप अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताइए, क्योंकि आपने खुद इस चीज़ को महसूस किया है कि इस ऑपरेशन के बाद आपको किस तरह की कुछ कठिनाई हुई, आप अपना नॉर्मल रूटीन में आसानी से कितनी जल्दी आ पाई, तो आप खुद अपना एक्सपीरियंस, अपना अनुभव बताइए कि आपको किस तरह की तकलीफ कुछ हुई या नहीं, आपको कैसा लगा?
तकलीफ़ नहीं।
मतलब आपको रिकवरी आपकी अच्छी रही और आप जल्दी अपना काम कर पाए, दर्द भी कम रहा।
अच्छा मतलब है मतलब हमें ऐसी कोई दिक्कत ही नहीं हुई।
और जैसे कि doctor ने बताया अभी सिर्फ दस दिन हुए हैं, दस दिन में भी आप अभी तीन दिन में आप डिस्चार्ज भी हो गई, hospital से आपकी छुट्टी भी हो गई और आप अपने घर होके आई होंगी तो वहाँ भी आपने आराम किया, तो
किया चला फिरी भी थी, मतलब हर चीज़ मतलब लैट्रिन बाथरूम सब अपनी से जाती।
तब आप खुद नहीं किया और किसी तरह की आपको कोई परेशानी नहीं आई।
किसी की कोई मदद भी नहीं मिली और ना मतलब हमें कोनो दिक्कत हुई। अगर दिक्कत होती तो कोई मदद लेते हैं।
आपके आ, जो हस्बैंड है जिनको किडनी लगाई है उनकी क्या उनकी क्या क्या हालत है?
उनकी ही बड़ी हालत, कोई ज़रूरत नहीं नहीं।
उनको पेशाब अच्छे से आ रहा है,
हाँ बाथरूम अच्छे से आओ।
वो अपना ध्यान रख रहे हैं, जो जो उनको बताया है सारी चीज़ें।
चीज़ मतलब किया तो हंड्रेड परसेंट।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास में एक लाइव फीडबैक है रिसेंट जो हमारा वो हुआ है, तो मतलब ट्रांसप्लांट का, तो इसमें पेशेंट खुद अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं, तो मतलब इससे मतलब ज़्यादा और अच्छी मतलब इस क्या तो मैं, मैं इस वर्ल्ड किडनी डे के मौके पर हमारी gwalior की जनता से ये अपील करूँगा कि हमारे देश में अंगदान का अब बहुत जो है शॉर्टेज है, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में, और लाखों मरीज हैं जो इस समय मतलब जिनको kidney transplant की, लिवर की या फिर आप कहें तो हार्ट की, दूसरे अंगों की ज़रूरत होती है।
ट्रांसप्लांट का नहीं हो सकती बताने के लिए।
लेकिन हमारे मन में कई इस तरह की भ्रांतियाँ हैं कि जिसकी वजह से लोग आगे नहीं आते हैं और तो हम चाहते हैं कि लोग इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानें, जागरूक हों और इन फ्यूचर जो अंगदान के महत्व को समझें, क्योंकि इससे आप एक नहीं अनेक ज़िंदगियों को बचा सकते हैं। तो अपनी सेहत का भी ख्याल रखें और ज़रूरत पड़े अपना ऐसा कुछ वो हो अगर आप कर सकते हो तो एक हमको एक प्रतिज्ञा लेनी चाहिए कि अगर हम ज़रूरत के मौके पर अगर कभी हो तो हम अपने अंगदान के लिए अपने हाँ अपनी सहमति दें, ऐसा मैं अपील करूँगा gwalior की जनता से। धन्यवाद।
ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे कि इंस्टाग्राम और फेसबुक को भी आप फॉलो कर सकते हैं।